Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? हैप्पी दिवाली डियर सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आप लोग हैप्पी रहें, खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें। और डियर आज का टॉपिक है third party daily update. तो चलिए third party daily update में जानने की कोशिश करते हैं कि आपके पार्टनर और third party का रिलेशनशिप कैसा रहने वाला है, क्या फील करने वाली है आज ये third party और आज क्या जज्बात रहने वाले हैं मेरे व्यूअर्स आपके पार्टनर के आपके लिए। तो चलिए कार्ड्स हम निकालेंगे और देखेंगे कि ये third party क्या फील करेगी आज, इसकी एनर्जी कैसी रहने वाली है और आप क्या फील करने वाले हैं अपने पार्टनर को लेकर, आपके इमोशंस क्या रहने वाले हैं, आपकी फीलिंग्स क्या रहने वाली है, वो सारी चीजों पर हम फोकस करेंगे। सबसे पहले हम कार्ड निकालते हैं कि इस third party का क्या है, third party की जिंदगी में क्या चल रहा है आपके पार्टनर के साथ में, क्या हो रहा है आपके पार्टनर और third party के बीच में, क्या चीजें जो हैं वो सही चल रही है, क्या हो रहा है। तो डियर यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, एट ऑफ वॉन्ड्स, दोनों के बीच में बहुत ज्यादा बातें चल रही है, बहुत ज्यादा चीजें ऐसी चल रही है जहाँ पर third party और आपके पार्टनर के बीच में डियर चीजें जो हैं स्टक हो चुकी हैं। ऐसा दिखाई दे रहा है कि चीजें जो हैं आपे से बाहर हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर आपके पार्टनर जरूरत से ज्यादा इस third party के लिए काम कर चुके थे। ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर ने इस third party के लिए जरूरत से ज्यादा इतना कर दिया था कि अब उनको भी लग रहा है कि शायद उन्होंने इस third party की तरफ पूरा ध्यान दे दिया है। अगर इन्होंने कहीं और अपना ध्यान लगाया होता किसी और ऑप्शन की तरफ तो शायद ये ऐसे सिचुएशन में नहीं आते। तो आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा गिल्ट फील हो रहा है, उन्हें लग रहा है कि उनके साथ में धोखा किया है, है ना। आपके पार्टनर ने तो पूरी जान लगा दी इस रिश्ते को सही करने में, पर इस third party ने क्या किया, कुछ नहीं। यहाँ पर आपके पार्टनर एफर्ट डालते चले गए। अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर सब कुछ बदलना चाह रहे हैं, सब कुछ सही करना चाह रहे हैं। उनका मानना है कि अगर वो अभी भी चीजों को सही नहीं कर पाए तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो हैं चीजों को सही करने के बारे में सोच रहे हैं, कुछ ऐसी चीजों की तरफ बढ़ रहे हैं जहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये जो आपके पार्टनर हैं अपनी लाइफ में कुछ चीजों को लेकर बैलेंस करना चाहते हैं, कुछ चीजों को लेकर बहुत सोच रहे हैं, अपॉर्चुनिटी की तरफ बढ़ रहे हैं और बहुत जल्द चीजें जो है सही हो जाए ऐसा चाह रहे हैं आपके पार्टनर। ठीक है, यहाँ पर third party जो है जरूरत से ज्यादा आपके पार्टनर के दिल पर हावी हो रही है, बहुत ज्यादा हावी मुझे दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर की जो चीजें हैं उसको एक ऐसे रिपीट करती रहती है। यूँ दिख रहा है कि ये third party ने आपके पार्टनर के लाइफ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करके रखा है, बहुत ज्यादा चीजों को कहीं ना कहीं अपने तरीके से चलाने की कोशिश कर रही है ये third party. तो वो चीजें दिख रही है कि ये third party जो है अब आपके पार्टनर के इमोशंस, आपके पार्टनर की फीलिंग्स सबको अपने तरीके से चलाने की कोशिश करती हुई दिख रही है ये third party. यहाँ पर third party ने आपके पार्टनर को कंट्रोल करके रखा है, third party आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं नजर में रख रही है, third party आपके पार्टनर के पूरी चीजों को कहीं ना कहीं कंफ्यूज भी करती रहती है। तो वो चीज यहाँ पर दिख रही है, किसी तरह की नेगेटिविटी, किसी तरह का कोई ऐसा चीज यहाँ पर third party की तरफ से दिख रहा है कि इस third party ने बहुत बुरी तरह से आपके पार्टनर को अकेला कर दिया है, बहुत बुरी तरह से आपके पार्टनर के ऊपर हुकूमत कर रही है ये third party, है ना। देखिए ये जो third party है कहीं ना कहीं ऐसा भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर के दिल पर, दिमाग पर बहुत बुरी तरह से हावी हो चुकी है ये third party. देखिए कार्ड बता रहे हैं कि यहाँ पर third party जो है, इस third party ने आपके पार्टनर को किसी बात को लेकर, हो सकता है कि यहाँ पर third party जो है आपके पार्टनर को कंट्रोल कर रही है। किस बात के लिए कंट्रोल कर रही है? यहाँ पर आपके पार्टनर जो है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इनके इमोशंस, इनका जो ध्यान है वो अभी आप ही की तरफ हो रहा है और ये third party को अच्छा नहीं लग रहा है। third party ऐसा सोच रही है कि आपके पार्टनर आप पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं, आप ही की तरफ देख रहे हैं, वापस से उस रिश्ते पे एफर्ट्स डाल रहे हैं, तो इस third party से देखा नहीं जा रहा है। तो ये third party जो है क्या कर रही है, आपके पार्टनर को कंफ्यूज करने का काम कर रही है, आपके पार्टनर को बहकाने का काम कर रही है, आपके पार्टनर को एक ऐसे सिचुएशन में डाल रही है ये third party कि आपके पार्टनर को कंट्रोल करना चाहती है, उनको जबरदस्ती अपने झांसे में लेकर कुछ चीजें करवाना चाहती है। जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है कि third party जो है आपके पार्टनर से समय मांग रही है, टाइम मांग रही है, कह रही है कि आप हमें टाइम नहीं देते हो, आप हम लोगों को ध्यान नहीं देते हो। तो यहाँ पर third party आपके पार्टनर से जरूरत से ज्यादा समय मांगती हुई दिख रही है। अगर आपके पार्टनर आपकी तरफ आ रहे हैं तो जो समय आपके पार्टनर आपको दे रहे हैं, ये third party चाहती है कि वो समय भी आपके पार्टनर आपको ना दे, आपसे बात ना करें, आपको इग्नोर कर दें आपकी तरफ। देखिए यहाँ पर कुछ लोगों के पार्टनर जो हैं इस third party के साथ में बहुत ज्यादा अटैच है। कुछ लोगों के पार्टनर तो third party के साथ ही रहते हैं फुल टाइम, और कुछ लोगों के पार्टनर की तो ऐसी एनर्जी दिख रही है कि ये पार्टनर ऑन ऑफ करते रहते हैं और जब ये ऑन ऑफ करते हैं तो ये third party के साथ में अटैच रहते हैं। तो यहाँ पर चीजें कुछ ऐसी दिखाई दे रही है कि ये जो आपके पार्टनर है इस third party को कहीं ना कहीं चुभ रहा है कि आपके पार्टनर जो है third party के साथ में देखिए, आपके जो पार्टनर है ना, आपको बहुत ज्यादा याद भी करते हैं। कभी-कभी उनको ऐसा लगता है कि कुछ पुरानी यादें उनको एकदम से याद आ जाती है और वो क्या करते हैं, जब उनको आपकी पुरानी यादें याद आती है, कुछ चीजें समझ में आती है ना, तो वो अचानक से आपका नाम ले लेते हैं, आपके बारे में तारीफ करने लगते हैं। तो ये बात जो है इस third party को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है और ये क्या करने लगती है, बहुत ज्यादा चिढ़ने लगती है। अभी पुरानी बातों को लेकर दुखी हैं आपके पार्टनर। अभी ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि हार्ट ब्रोकन, हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी से गुजर रहे हैं आपके पार्टनर, क्योंकि यहाँ पर जो third party है वो आपके पार्टनर को किसी ना किसी तरह से बहुत ज्यादा परेशान कर रही है, बहुत ज्यादा दिक्कतें दे रही है, वो चीज यहाँ पर दिख रही है। देखिए, यहाँ पर कुछ चीजें मुझे ऐसे भी दिखाई दे रही है कि ये जो third party है ना, इस third party ने आपके पार्टनर से समय तो मांगा ही मांगा है, पर ये third party किसी बात की जिद को लेकर, किसी बात के चीजों को लेकर इतनी ज्यादा परेशान हो रही है और परेशान कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि इस third party को जो चाहिए आपके पार्टनर से, वो चीजों को लेकर ये third party बहुत कुछ सोच रही है, बहुत कुछ प्लान करती हुई दिख रही है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये third party जो है ना, आपके पार्टनर को बेवजह परेशान कर रही है। ये चाहती है कि आपके पार्टनर आपसे बिल्कुल पूरी तरह से दूर हो जाए। क्यों? क्योंकि आपके पार्टनर अभी करंट में आपके लिए बहुत सारे इमोशंस, बहुत सारी फीलिंग्स रख रहे हैं। चलिए आपके लिए कुछ कार्ड निकालते हैं और देखते हैं कि अभी आपके पार्टनर आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं। आपके पार्टनर आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं। यहाँ पर द एम्प्रेस का कार्ड है, सन का कार्ड आया है डियर। यहाँ पर आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए जो कार्ड निकाले हैं वो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि अभी आपके पार्टनर जो हैं वो आपको लेकर बहुत कुछ फील कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है बॉटम से, जो आपके लिए निकल के आई है। ओके, तो डियर मुझे यहाँ पर ये चीजें दिखाई दे रही है कि जो आपके पार्टनर है ना, वो कहीं ना कहीं आपको लेके बहुत ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। आप बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल हो सकते हैं, आप बहुत ज्यादा केयरिंग, आपके अंदर जो क्वालिटी है वो आपके पार्टनर को किसी के अंदर दिखती ही नहीं है। आपके पार्टनर आपकी तरफ बहुत पॉजिटिव वे में बढ़ते हुए दिख रहे हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपके साथ में जजमेंट करना चाहते हैं। कहीं ना कहीं कुछ चीजें गलत तो हुई है ना, तभी तो आपके पार्टनर आपको जजमेंट देना चाह रहे हैं। तो वो चीज निकल के आ रही है। यहाँ ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ में एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, एक न्यू प्रपोजल आपको देना चाहते हैं, नए सिरे से नई शुरुआत करना चाहते हैं, विक्ट्री आपको देना चाहते हैं, अपने जीवन में विक्ट्री लाना चाहते हैं, शादी आपसे करना चाहते हैं। कहीं ना कहीं कोई कमिटमेंट, कोई शादी, कुछ तो आपसे शेयर करने वाले हैं। तो वो चीज यहाँ पर दिख रही है और इनके इमोशंस जो हैं वो कंट्रोल से बाहर दिख रहे हैं। बहुत दिन से आप देख रही हो एनर्जी निकल रही है कि आपके पार्टनर के इमोशंस पे वो काबू नहीं रख पा रहे हैं और third party का हाल बेहाल हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर third party त्रस्त हो चुकी है, थक चुकी है आपके पार्टनर का बिहेव देख देख कर। ये third party जितना आपके पार्टनर को भड़काने की कोशिश कर रही है, उतना आपके पार्टनर आपकी तरफ झुक रहे हैं। क्यों झुक रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर सब कुछ समय के हिसाब से हो रहा है, समय बदल रहा है और ये समय बता रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं वो कहीं ना कहीं इस third party में उलझे हुए थे, वो इस third party में बहुत ज्यादा अटैच थे। पर अब चीजें ये बोल रही है कि अब आपके पार्टनर जो हैं वो third party से third party से उनको लगने लगा है कि ये third party जबरदस्ती कैद कर रही है, उनको बांध के रख रही है। एक होता है ना लगाव, तो यहाँ कोई लगाव नहीं रहा। पहले आपके पार्टनर को इस third party में इंटरेस्ट था, आपके पार्टनर को इस third party में खूबियां नजर आती थी, पर अब वो कमी आपके पार्टनर को इतनी ज्यादा दिखने लगी है जो कभी कमी आप दिखाते थे, आप बताते थे कि ये third party जो है इस लायक नहीं है, third party जो है आपके आपको धोखा दे रही है, वो चीजें कभी आपके पार्टनर को नहीं दिखी, लेकिन अब वो कमियां आपके पार्टनर को नजर आने लगी है। अब आपके पार्टनर को third party में वो चीजें दिखाई देने लगी है। जब आप बोलते थे ना तब इन्होंने आपका बहुत मजाक उड़ाया, आपको बहुत बुरा भला कहा है ना, लेकिन अब यहाँ पर जब दिल जब दिल ने इनके गवाही दी ना कि चीजें बिल्कुल वैसी ही है जैसा आप बता रहे थे, तब इनका दिल जो है कहीं ना कहीं रोया है। तब जाके इनके दिल को कहीं ना कहीं चीजें समझ में आई कि ये third party क्या चीज है, ये third party कैसी है, क्या चाहती है ये third party. आपके पार्टनर को अच्छे से समझ आ गया है। ये third party क्या चाहती है, सिर्फ इससे बात करे आपके पार्टनर। ये third party चाहती है कि इसके जी में जी हाँ में हाँ मिलाए आपके पार्टनर, ऐसा चाह रही है ये third party. और आपके पार्टनर की आंखों पे ये पट्टी बांध के रखना चाहती है, जैसे ये ट्रीट करेगी, जैसे ये सिखाएगी, वैसा आपके पार्टनर को होना है। इस third party का मानना है कि जैसे ये third party आपके पार्टनर को कंट्रोल करेगी, जैसे ये third party आपके पार्टनर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी, बस आपके पार्टनर इसकी हाँ में हाँ मिलाए। अगर आपके पार्टनर कुछ कहते हैं या इस third party में कमियां निकालते हैं तो third party को बुराई नजर आने लगती है, इस third party को बुरा लगने लगता है। तो वो चीजें यहाँ पर निकल के आ रही है। अब आपके पार्टनर का जो बिहेव है वो बहुत चेंज हो चुका है। आपके पार्टनर इस third party से बहुत ज्यादा गुस्सा है, नाराज है और अब अकेले में टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। हालांकि यहाँ पर दिख रहा है कि ये आपके पास भी नहीं आए हैं, इनकी लाइफ में चीजें हैं, हुई है, पर ये आपके पास नहीं आए हैं। लेकिन इस third party को क्या लग रहा है कि आपके पास आए हैं, आपसे शेयर कर रहे हैं, इस third party की कोई शिकायत आपसे कर रहे हैं, तो इस बात के लिए third party थोड़ा सा नाराज दिख रही है, third party को लग रहा है कि ये बंदा जो है मुझसे आपकी, मतलब आपके पार्टनर ने क्या करा है, आपके पार्टनर ने जा जाकर इसको कुछ कुछ बोला है आपके बारे में, तो अब इसे लग रहा है कि अब आपका पार्टनर इसके बारे में आपसे आकर बोल रहा है। तो ये बात third party को बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही। जब आपके पार्टनर इस third party को बता रहे थे तब तो बहुत मजे लेके सुन रही थी third party, तब तो बहुत एंजॉय कर रही थी, लेकिन जब अपनी बारी आई तो इस third party को गिल्ट फील हो रहा है, आपका पार्टनर बुरा लग रहा है, आपके पार्टनर के अंदर इसको कमियां नजर आ रही है, है ना। यहाँ पर third party आपके पार्टनर को एक साइकिल में बांध के रखी है। क्यों? क्योंकि ये अपने कंट्रोल में रखना चाहती है। ये चाहती है कि चीजें जो हैं इस third party के हिसाब से चले, चीजें जो हैं इस third party के हिसाब से हो। यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पार्टनर स्टक हो चुके हैं इस third party की बातों से, इस third party के बिहेवियर से। अब आपके पार्टनर जो है इस third party से दूरी बनाना चाहते हैं, अब आपके पार्टनर जो है इस third party से दूर जाना चाहते हैं, वो चीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर का मानना है कि उन्हें जल्द से जल्द इस third party को इग्नोर कर देना चाहिए, क्योंकि शायद third party ने कुछ गलत चीजें आपके पार्टनर को बता दी है, जिससे आपके पार्टनर की लाइफ, आपके पार्टनर का कैरियर दांव पे लग गया है। जहां पर आपके पार्टनर फाइनेंशियली ग्रोथ कर रहे थे, वहां पर आपके पार्टनर की फाइनेंशियली ग्रोथ जो है वो कम हो गई है और अब आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि वो बहुत लॉस में जा रहे हैं। तो इस third party के कारण आपके पार्टनर का बहुत हैवी लॉस हुआ है, आपके पार्टनर के इमोशंस जो हैं वो बेकाबू हुए हैं और आपके पार्टनर उलझ चुके हैं। काफी लोगों के लिए मुझे लग रहा है कोई केस वगैरह हो गया है, पैसों से रिलेटेड फाइनेंशियली कोई इशू आ गया है, जहां पर आपके पार्टनर को इस इशू को हटाना होगा। अगर इन्होंने ऐसा नहीं किया तो इनका बिजनेस, इनका कैरियर, इनकी जॉब सब कुछ दांव पे लग जाएगा। यहाँ पर आपके पार्टनर आपको बहुत अच्छा मानते हैं, बहुत ही अच्छा। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि आप जैसे केयर करते हो, आप जैसे सबका ध्यान रखते हो, ऐसा यहाँ पर third party नहीं कर सकती है। और यहाँ दिख भी रहा है कि ये third party जो है सिर्फ उलझा के रख सकती है, सिर्फ उलझा के रख सकती है, सिर्फ लोगों का फायदा ले सकती है या फिर लोगों को उल्लू बना सकती है अपॉर्चुनिटी के बहाने। तो यहाँ पर से बैलेंस पूरी तरह से चला गया है। अभी आपके पार्टनर आपकी तरफ बैलेंस बनाते हुए दिख रहे हैं, चीजों को सही करते हुए दिख रहे हैं। उनका मानना है कि चीजें जल्द से जल्द सही हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर चक्रव्यूह से निकलना चाह रहे हैं, third party को अपनी जिंदगी से निकालना चाह रहे हैं। आपके पार्टनर का मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, वो अभी क्या सोच रहे हैं। देखिए, आप दोनों जो हो एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते हो, बहुत ज्यादा। दोनों थोड़े ही टाइम में बहुत क्लोज आ चुके हो, बहुत ज्यादा कनेक्शन है आप दोनों के बीच में। आपने अपने पार्टनर के लिए बहुत ज्यादा सपने देख रखे हैं और पार्टनर ने भी आपके लिए बहुत ज्यादा सपने देख रखे हैं। बात करना चाहते हैं आप भी और आपके पार्टनर भी, है ना। इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करना चाहते हो आप, आप चाहते हो कि रिश्ता जो है सही हो जाए। आपके पार्टनर की भी यही थिंकिंग दिख रही है कि वो अब आपकी तरफ इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, बहुत जल्दी आपसे कांटेक्ट करने के बारे में सोच रहे हैं आपके पार्टनर। जल्द से जल्द आपसे कांटेक्ट हो जाए, बस ये सोच रहे हैं आपके पार्टनर। आपको लेकर सोच रहे हैं, दर्द में है, परेशान है, उनकी तकलीफें बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, पेनफुल सिचुएशन है, पुरानी बातों को समझ नहीं पा रहे हैं, हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी है, सोने को थोड़ा सा प्रॉब्लम है, आपको प्रपोजल भी देना चाहते हैं, आपके साथ में जजमेंट करना चाहते हैं। तो वो चीजें यहाँ पर निकल के आ रही है कि आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज्यादा स्पाई भी कर रहे हैं, बहुत ज्यादा नजर रखे हुए हैं। और डियर ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर की आंखों पर जो पट्टी बंधी है वो बहुत बुरी तरह से बांधी गई है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर सही चीजों को देख ही नहीं पा रहे हैं। आपके पार्टनर जो हैं इस रिश्ते पे काम भी करेंगे, इस रिलेशनशिप को लेकर वो बहुत सोच रहे हैं, बहुत ज्यादा इस रिलेशनशिप को लेकर। क्यों? क्योंकि उन्हें लग रहा है कि third party के साथ में आगे का फ्यूचर प्लान नहीं किया जा सकता, third party के साथ में आगे की चीजें अच्छी नहीं हो सकती है, वो चीज मुझे यहाँ पर दिख रही है। और अभी आपके पार्टनर जो है, जो भी समय चल रहा है उस समय से बाहर निकलने के बारे में सोच रहे हैं, सारी चीजों को सही करेंगे, सब चीजें सही हो जाए ये चाह रहे हैं आपके पार्टनर। ठीक है डियर, तो आपको प्रपोजल दे सकते हैं, न्यू बिगनिंग कर सकते हैं आपके साथ में, एक न्यू स्टार्ट एंड एक न्यू बिगनिंग की तरफ आपके पार्टनर जो है बढ़ते हुए दिख रहे हैं। आप देखिएगा कि आपके पार्टनर ने जो भी चीजें करी है वहां से अब ये एक नए रास्ते की तरफ बढ़ रहे हैं। ओके डियर, तो बैलेंस करेंगे सारी चीजों को, आपको स्पाई भी कर रहे हैं, आपको देख रहे हैं, आपको कॉल मैसेज आ सकता है और ये आपको कोई शादी से रिलेटेड कोई बात बताने वाले हैं। तो डियर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि किस किस के पार्टनर ने आपको कमिटमेंट दिया है, किस किस के पार्टनर ने न्यू बिगनिंग की बात करी है और किस किस के पार्टनर ने शादी से रिलेटेड कुछ न्यूज बताई है। ओके डियर, तो ये है आपके पार्टनर और third party के बीच का रिलेशनशिप कि क्या चल रहा है, क्या फीलिंग्स है, क्या इमोशंस है आपको लेकर, वो सारी चीजें हमने क्लियर कर दी है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो डियर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।